Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस सेशन में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे क्लास इलेवेंथ के इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है the portrait of a lady by Khushwant Singh. So आज के जो इस वीडियो का हमारा मेन एम है वो है कि इस वीडियो के एंड होने के बाद कुछ भी एक्स्ट्रा चीज करने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि इस सेशन में हम क्या-क्या चीजें देखने वाले हैं एक बार छोटा सा ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूं। हम इस स्टोरी की समरी देखेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है इस वीडियो का। अगर आपने ये समरी बहुत अच्छे से समझ ली तो जितने भी क्वेश्चंस इस चैप्टर से आएंगे आप इजीली उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। जितने भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे वो सभी आपको अच्छे से बनेंगे, क्योंकि समरी ही किसी स्टोरी का मेन पार्ट होता है जिसको आपसे, आपको अच्छे से समझना है। एंड समरी एक बार कंप्लीट होने के बाद बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आपके लिए, NCERT के questions, PYQs and long answer questions. NCERT questions हम डील करेंगे जिससे हमें स्टोरी के अंदर का जो डेप्थ है वो समझ आए। पीवाईक्यू से हमें पता चलेगा कि हम किस लेवल तक इस स्टोरी को समझ सके हैं। एंड जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है वो एक तरीके से समरी टाइप के क्वेश्चन है जिनमें हम इस पूरे स्टोरी को एक समरी बना के उसका आंसर को लिखेंगे। क्लियर? ये सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा क्वेश्चन से डील कैसे करना है। देखिए, इस वीडियो का मेन एम ये है कि आपको अपने मेन सब्जेक्ट्स पे ज्यादा फोकस करना है। जो लैंग्वेज के सब्जेक्ट्स है उन पे जनरली स्टूडेंट्स कम फोकस करते हैं। सो इस वीडियो के थ्रू जो मैं प्रोवाइड कराना चाहता हूं वो ये है कि आप इस वीडियो को बस देखें, 30 टू 35 या 30 मिनट्स के जितने भी देर का ये वीडियो बनेगा, इसके बाद आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज करने की जरूरत नहीं, बस एक बार आपको अपना टेक्स्ट बुक रीड कर लेना है। क्लियर? सो आई होप हम सब रेडी हैं इस स्टोरी की समरी को स्टार्ट करने के लिए। अब आपका सारा फोकस इस वीडियो पे होना चाहिए, बुक आपको अपने साथ रखने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं इस स्टोरी के कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं। सो इस स्टोरी के जो कैरेक्टर हैं वो है the author Khushwant Singh खुद, वो अपने लाइफ की एक जर्नी को इस स्टोरी में समझा रहे हैं। एंड जो सेकंड मेन कैरेक्टर है वो है उनकी grandmother. So portrait of a lady एक स्टोरी है जिसमें हमें बताया जाता है कि किस तरीके से एक बच्चे का, बच्चे की अपने दादी के साथ जो रिलेशन है वो किस तरीके से वक्त के साथ बदलते जाती है। जब वो छोटा था तब उनकी रिलेशन कैसी थी, जब वो थोड़े बड़े हुए तब उनकी रिलेशन कैसी थी, और जब वो एडल्ट हो गए थे तब उनकी रिलेशन उनके साथ कैसी थी। इन सारी चीजों के बारे में हमें, हमने इस स्टोरी में पढ़ना है। ओके, सो आई होप हम सब रेडी हैं। अब आपका सारा फोकस इस वीडियो पे होना चाहिए क्योंकि हम इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है इस स्टोरी का summary. So portrait of a lady by Khushwant Singh. Author कहते हैं कि उन्होंने अपने दादी की फोटो देखी, काफी यंग एज की फोटो देखी, तो उन्हें यकीन नहीं हुआ कि उनकी दादी भी कभी इतनी सुंदर दिखती थी, क्योंकि जब से वो अपने दादी को देख रहे हैं तब से उनके, उनका एजेड चेहरा उनके सामने दिमाग में बसा हुआ है, एक बुजुर्ग व्यक्ति का चेहरा उनके दिमाग में बसा हुआ है। बट जब वो लोगों की बातें सुनते हैं कि उनकी दादी यंग एज में कैसी दिखती थी, जब उन्होंने उनका पोस्चर देखा तो वो काफी उनको यकीन करने में काफ़ी मुश्किल हुई कि कभी उनकी दादी ऐसी भी दिखती थी। इसके बाद इस स्टोरी में खुशवंत सिंह बताते हैं कि उनकी दादी के साथ उनका बचपन में जो रिलेशन था वो बहुत अच्छा था। वो अपना सारा टाइम, दिन का सबसे ज़्यादा टाइम अपनी दादी के साथ स्पेंड करते थे। उनकी दादी एक वाइट कलर की साड़ी पहने रहती थी एंड अपने हाथों में हमेशा माला रखे रहती थी और कुछ माला जपते रहती थी। एंड उनको जब वो छोटे थे तो उनको स्कूल जाने के लिए रेडी भी वही करती थी और स्कूल छोड़ने भी वही जाती थी और लेने भी वही जाती थी, क्योंकि खुशवंत सिंह जो ऑथर है उनका जो स्कूल था वो एक मंदिर के पास था। तो जो उनकी दादी थी वो लेने भी जाती थी एंड छोड़ने भी जाती थी एंड रास्ते में वापस आते टाइम वो उनको रोटी भी खिला दिया करती थी। ये सारी चीज़ें खुशवंत सिंह इस स्टोरी में हमसे बताते हैं। इसके बाद कुछ दिन बाद उनके साथ होता ये है कि खुशवंत सिंह जब बड़े हो जाते हैं तो वो स्टार्ट करते हैं एक इंग्लिश मीडियम कॉन्वेंट स्कूल में जाना, और बड़े स्कूल में जब वो जाने लगते हैं तो उनको लेने एक बस आती है, तो अब उनकी दादी उन्हें स्कूल छोड़ने नहीं जाती, जिससे कि दूरी थोड़ी बढ़ जाती है। और खुशवंत सिंह जब अपनी दादी को अपनी स्कूल की स्टोरी आके सुनाते हैं तो उनकी दादी को उनका स्कूल पसंद नहीं आता। क्यों? क्योंकि रीजन ये होता है कि खुशवंत सिंह जब उनको बताते हैं कि हमें साइंस के ये नए चीज़ों के बारे में पढ़ाया गया या कुछ और चीज़ों के बारे में बताया गया, हमें डांस सिखाते हैं, तो उनकी दादी को ये सारी चीज़ें पसंद नहीं थी। उनका कहना ये था कि डांस जो है वो बड़े घर के अच्छे घर के लोग नहीं करते। उनका कहना था कि ये कैसा स्कूल है जो भगवान के बारे में नहीं पढ़ाता। एंड अब जब वो बड़े हो चुके थे तो उनकी जो साइंस की स्टडीज थी या जो हायर स्टडीज थी उसमें उनकी दादी हेल्प नहीं कर पाती थी, इसलिए डिस्टेंस थोड़ा बढ़ते गया। क्योंकि जब वो छोटे थे तो उनकी दादी उनके होमवर्क में भी उनका हेल्प करती थी, उनको स्कूल छोड़ने जाना। बट जब वो एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में बस के थ्रू जाने लगे तो डिस्टेंस थोड़ा बढ़ गया। अब जब खुशवंत सिंह और बड़े हुए तो वो हायर स्टडीज के लिए अब बाहर जाने लगे। यूनिवर्सिटी में उनको एक अलग से रूम मिला और ये चीज़ उनकी दादी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, क्योंकि अब उनकी उनको अब वो सेम रूम में नहीं रहते थे, अब खुशवंत सिंह अलग रूम में रहते थे, उनकी दादी को भी एक सेपरेट रूम दे दिया गया। जब खुशवंत सिंह हायर एजुकेशन के लिए शहर छोड़ के बाहर जा रहे थे तो वो काफी उदास थे, क्योंकि उनका सोचना ये था कि अब शायद मैं वापस आऊं तो मेरी दादी से मिलना होगा या ना हो, मिलना हो या ना हो। बट उनकी दादी उस दिन उनको छोड़ छोड़ने गई एंड उनको काफी अच्छे से उन्होंने बाय कहा। बट खुशवंत सिंह ये सोच रहे थे कि अब शायद मैं अगली बार आऊं तो मेरा मिलना ना हो। बट जब खुशवंत सिंह कुछ दिन बाद वापस आए तो उनकी दादी उन्हें लेने गई। ये चीज देख के उनको काफी खुशी हुई कि मैं उस बार गलत सोच रहा था। बट जब वो घर पहुंचे तो उन्होंने अपनी दादी के एक्टिविटीज में काफी चेंजेस पाया। उन्होंने देखा कि शाम time suddenly all of a sudden उनकी दादी एक ढोल को लेके पीटने लगी एंड डिफरेंट टाइप की उनकी एक्टिविटीज होने लगी। एक तरीके से उन्हें ऐसा लग रहा था कि डीमंस आ गए हैं, कुछ राक्षस जैसे आ गए हैं एंड वो उन्हें आवाज उसको पीट पीट के उन्हें भगा रही है, इस टाइप की कुछ वो हरकत करने लगी। एंड ये सारी चीजें उनको काफी स्ट्रेंज लगने लगी और इस चीज से उनको चिंता भी ये हुई कि वो करने से उनकी दादी को काफी थकान होने लगी एंड उस थकान की वजह से उनकी तबीयत जो है अगले दिन वो खराब हो गई। ये सारी चीजें उनको काफी स्ट्रेंज लगी। उनकी दादी का अब जो कुत्तों को खाना खिलाने वाला जो आदत था, स्ट्रे डॉग्स को रोटी खिलाने की आदत थी, वो अब बदल के चिड़ियों को दाना देने की आदत में बदल चुकी थी। अब उनका मेन टाइम जो है दिन का अधिकतर हिस्सा चिड़िया को दाना खिलाने में ही जाता था। जब उनकी दादी की तबीयत खराब हुई, फिर कुछ दिन बाद उनका डेथ हो गया। अब होता यह है, किसी स्टोरी का एंड खुशवंत सिंह इस तरीके से करते हैं कि जब उनकी दादी के डेथ के बाद जब उनकी मम्मी देखती है कि जहां पे उनकी दादी बैठती थी वहां बहुत सारी वो जो चिड़िया जिन्हें वो दाना देती थी वो आके बैठ गई है, काफी देर से वो बैठी हुई है। तो उनकी मम्मी जाती है, उन्हें दाना देती है, बट वो चिड़िया जो है वो उसमें से दान, एक भी दाना को नहीं खाती एंड थोड़ी देर बाद वो वहां से उड़ के चले जाती है। एंड इस तरीके से ये हमारा स्टोरी जो है वो एंड होता है। सो इस स्टोरी में हमको मेन जो सीख मिली वो ये है कि किस तरीके से हमारा जो रिलेशन है वो टाइम के साथ चेंज होते जाता है, किस तरीके से आपस में जो दूरियां है वो बढ़ते जाती है। ये हमें पता चला खुशवंत सिंह और उनकी दादी की इस स्टोरी के बारे में के थ्रू, जिसका नाम है portrait of a lady. So summary यहाँ पे एंड हुई, अच्छी स्टोरी है काफी। अब हमारा एम है कि हमसे क्वेश्चंस कितने बनते हैं। सो आई होप आप सब रेडी हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। एंड अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन का सेशन। देखिए मैंने आपके लिए इतने अच्छे तरीके से सॉर्ट आउट किए हैं कि ये क्वेश्चन सॉल्व होने के बाद जितने भी नए क्वेश्चंस हैं उनके आंसर भी आपको इन्हीं क्वेश्चंस में से मिलेंगे, क्योंकि सारे डिफरेंट जो मेन टॉपिक्स, जो मेन थीम इस स्टोरी में टच किया गया है उन थीम से लेके हमने एक एक, एक क्वेश्चंस लाया है। एंड इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद अगर आपके सामने नया क्वेश्चन भी आता है तो उसका आंसर जो है वो इन्हीं क्वेश्चंस में से किसी एक का आंसर आपको लिखना है। कुछ नया चीज इसके बाद आपके सामने नहीं आएगा। ओके, सो अब हम स्टार्ट करते हैं एक एक करके अपने क्वेश्चन से डील करना। मैं आपको ये बता देता हूं, आंसर में इसका वर्ड टू वर्ड यहां नहीं बताने वाला। क्यों नहीं बताऊंगा? क्योंकि इंग्लिश के आंसर्स रटे नहीं जाते। आप कितने आंसर्स रटोगे इंग्लिश के? पूरा स्टोरी तो आप रट नहीं सकते, सारे आंसर्स आप रट नहीं सकते, इतने सारे चैप्टर्स है, इतने सारे क्वेश्चंस के इतने सारे आंसर्स हैं। अब वो छोटे क्लास वाला टाइम गया कि आपने आंसर्स रट लिया एंड वो लिख के आ गए। अब आपको स्टोरी समझना है एंड ये चीज ध्यान देना है कि किस तरीके से क्वेश्चन से डील करें कि जो नए क्वेश्चन जब हमारे सामने आए तो हम खुद से वहां पे लिख सके। इससे हमारा टाइम भी कम यूटिलाइज होगा, मार्क्स भी ज्यादा अच्छे मिलेंगे। बट कुछ कीवर्ड्स होते हैं हर स्टोरी के जो कि मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा कि इस आंसर पे ये कीवर्ड डालने पे जो चेकर है वो आपको फुल मार्क्स देगा, क्योंकि उससे ये फील आएगी कि हाँ आपको आंसर आता है। बट आपको आंसर्स रटने नहीं है, आंसर आपको समझने हैं। ओके, सो अब हम स्टार्ट करते हैं।
What is the chapter the portrait of a lady about? शुरू में ही मैंने आपको बताया इस समरी स्टार्ट करने के पहले कि इस स्टोरी में हम क्या पढ़ने वाले हैं। सो, ये चैप्टर है खुशवंत सिंह और उनकी दादी के रिलेशन के बारे में। एंड इस स्टोरी से हमें ये पता चलता है कि किस तरीके से वक्त के साथ चीजें बदलती जाती है एंड जो रिलेशन में जो डिस्टेंस है वो किस तरीके से क्रिएट होता है। ये ये जो मेन हमारा इस स्टोरी के थ्रू जो हमको सीख मिलती है वो ये है। ओके, आंसर का आप टेंशन मत लीजिए, इसका आंसर आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। बट बेस्ट आइडिया ये है कि आप सारे आंसर्स को समझिए कि किस तरीके से क्वेश्चन से मैं डील कर रहा हूं। एंड मेरे बताने के पहले आप वीडियो को पॉज कर करके देखिए कि आपसे वो क्वेश्चंस बन रहे हैं या नहीं। उसके बाद आप चेक करिए कि आपने जो सोचा वो सही है या नहीं। एंड दो होमवर्क्स भी आपके लिए हैं, आंसर्स आपको कमेंट में पोस्ट करने हैं। बेस्ट आंसर जो है वो मैं कमेंट बॉक्स में पिन करूंगा। सारे आंसर्स मैं बहुत ध्यान से देखने वाला हूं। ओके, पूरे आंसर्स आपको नहीं लिखने, बस आपको पॉइंट्स लिख देना है कि किस किस पॉइंट के थ्रू आप आंसर करेंगे, उसको मैं समझ जाऊंगा कि आपको समझ में आया है या नहीं। Second question, the three phases of the author's relationship with his grandmother before he left the country to study abroad. यहां पे जो क्वेश्चन है वो हमसे पूछ रहा है कि हमें तीन फेसेस एक्सप्लेन करने हैं, तीन फेसेस के बारे में लिखना है। फेजेस मीन्स तीन वो काल जिसमें आ, उनका जो रिलेशन है वो चेंज हुआ। तो मैंने आपको समरी में बताया कि किन तीन कालों में इनका जो तीन फेजेस में इनका रिलेशन चेंज हुआ। पहला फेज था चाइल्डहुड, मीन्स जब वो बहुत छोटे थे, जब उनकी दादी उन्हें स्कूल जाने के लिए रेडी करती थी, उन्हें स्कूल छोड़ने और लेने जाती थी, ये था पहला फेज। दूसरा फेज जब वो इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ने गए, जब उनकी बस उनको लेने आ, लेने आती थी और छोड़ने आती थी, एंड जब वो हायर स्टडीज के बारे में दादी को बताते थे तब वो उन्हें पसंद नहीं आता था एंड उनकी दादी उनकी स्टडीज में हेल्प नहीं कर पाती थी। ये था सेकेंड फेज। एंड जो थर्ड फेज है वो क्या था, जब वो आउट ऑफ स्टेशन गए पढ़ने के लिए और उसके बाद जब वो वापस आए तब उनकी दादी का जो स्ट्रेंज बिहेवियर था एंड उनके बीच जो डिस्टेंस क्रिएट हुआ वो किस टाइप का डिस्टेंस था। ये तीन फेजेस जो थे उनकी लाइफ में थे, childhood, teenagehood and teenager and adulthood. ये तीन फेजेस में हमने इस स्टोरी में डिस्टेंस को पढ़ा है। क्लियर? ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। अब इसको आप एक बार ट्राई कीजिए। थ्री रीजंस वाई, आप चाहे तो वीडियो पॉज कर सकते हैं एंड आंसर खुद से एक बार ट्राई कर सकते हैं। Three reasons why the author's grandmother was disturbed when he started going to the city school. हमें यहाँ पे तीन ऐसे रीजंस बताने हैं कि क्यों उनकी जो ग्रैंड मदर थी खुशवंत सिंह की, वो क्यों डिस्टर्ब हुई जब वो सिटी स्कूल जाने लगे, जब वो बड़े स्कूल में जाने लगे। क्यों क्यों डिस्टर्ब हुआ था, मैंने आपको यहाँ पे समरी में एक बार एक्सप्लेन किया कि उन्हें पसंद नहीं आया डांस करना। उनका कहना था कि अच्छे घर के जो लोग हैं, बड़े घर के जो लोग हैं, वो डांस नहीं करते। सेकंड चीज उनको ये पसंद नहीं आई कि अब वो उनकी स्टडीज में हेल्प नहीं कर पा रही, अब वो उनको होमवर्क में हेल्प नहीं कर पा रही हैं। एंड जो थर्ड चीज उनको पसंद नहीं आई वो थी कि ये एक ऐसा स्कूल है जहाँ गॉड के बारे में नहीं पढ़ाया जाता। ये तीन रीजंस थे इस स्टोरी में जो हमने देखा। देखिए समरी के बाद क्वेश्चंस के भी पार्ट को देखना जरूरी है, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी है जो समरी में छूट जाती है, वो आपको क्वेश्चंस के थ्रू कवर करा दिया जाएगा। ओके, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। How did the author's grandmother behave just before she died? यहां पे देखिए ये वाला क्वेश्चन चलिए आपके लिए होमवर्क, क्योंकि मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से जब ऑथर वापस आए तो उनकी जो दादी का स्ट्रेंज बिहेवियर था वो किस तरीके से चेंज हुआ, जो उनका बिहेवियर था वो एक दिन पहले किस तरीके से ढोल पीटने लगी एंड नेक्स्ट डे उनका बिहेवियर क्या था, ये आपको लिखना है। ये एक क्वेश्चन है जो आपके लिए होमवर्क है। क्लियर? कौन सा क्वेश्चन? ये वाला। ओके, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसको भी एक बार आप ट्राई करिए। The author's grandmother was a religious person. What are the different ways in which we come to know this? अब यहां पे पूछा जा रहा है, बो-, अ, ये जो स्टेटमेंट दिया है यहाँ पे, यहां से यहां तक इस क्वेश्चन का स्टेटमेंट है कि the author's grandmother was a religious person, मतलब जो ऑथर की जो दादी है वो एक धार्मिक प-, व्यक्ति थी, धार्मिक इंसान थी। किस तरीके से इस स्टोरी के थ्रू हमें यह समझ आता है कि वो एक धार्मिक व्यक्ति थी, वो एक रिलीजियस पर्सन थी। यहां से हमको क्या समझ आता है कि ऑथर का जो स्कूल है वो एक टेम्पल पे था, टेम्पल के पास था, सो वो डेली उन्हें छोड़ने एंड लेने जाती थी और वो मंदिर भी विजिट करती थी। एक हमको यहां से पता चलता है। एंड सेकंड चीज जो हमें पता चलती वो है कि वो अपने हाथों पे माला लेके माला जपती रहती थी। ये सेकंड चीज हमें इससे पता चलती है। सो ये दो फैक्ट्स ऐसे हैं जिससे हमें पता चलता है कि जो ऑथर की ग्रैंड मदर, मदर जो थी वो एक धार्मिक व्यक्ति थी। क्लियर? अब हम यहाँ पे हमारे, अ, इस पेज के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। ये चीज आपको ध्यान रखिए, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना ही है। मैं सारे आंसर ध्यान से पढ़ने वाला हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करिए। Would you agree that the author's grandmother was a person strong in character? If yes, give instances, instances that show this. अब ये वाला एक पॉइंट ये है जो समरी टाइम पे I guess मैंने मिस कर दिया, बट यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। ये क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है कि क्या ऑथर की जो ग्रैंड मदर थी वो एक स्ट्रांग पर्सन थी, क्या वो कॉन्फिडेंट पर्सन थी, एंड अगर हाँ तो कैसे एंड स्टोरी के थ्रू आप किस तरीके से शो कर सकते हैं, ये इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है। सो, किस तरीके से हम शो कर सकते हैं, हम कैसे शो कर सकते हैं कि जो ऑथर की ग्रैंड मदर है वो स्ट्रांग थी। यस, ओके, सो किस तरीके से स्टार्ट करना है आंसर को? Yes, I agree that the author's grandmother was a strong person.
Was strong in character. इस तरीके से फर्स्ट लाइन हम लिख देंगे। एंड अब हमको एक्सप्लेनेशन में क्या डालना है कि जब ऑथर और उनकी ग्रैंड मदर के बीच में डिस्टेंसेस क्रिएट होने लगी, जब उनकी ग्रैंड मदर को दिख रहा था कि हाँ जो ऑथर जो खुशवंत सिंह है वो उनसे दूर हो रहा है, उसको सेपरेट रूम मिल रहा है, अब वो उनका होमवर्क में हेल्प नहीं कर पा रही है, उनको बिल्कुल भी खुशी नहीं हो रही थी कि वो आउट ऑफ स्टेशन जा रहे हैं पढ़ने, बट इन सब के बावजूद उन्होंने एक बार भी नहीं मना किया, एक बार भी उन्हें रोका नहीं, उन्होंने सारी चीजें अपने अंदर दबा ली। इस तरीके से हम प्रूफ कर सकते, इस तरीके से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हाँ जो ऑथर की ग्रैंड मदर है वो एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर की पर्सन थी। इस तरीके से हमारा इस आंसर का एक्सप्लेनेशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, have you known someone like the author's grandmother? Do you feel the same sense of loss with regard to someone whom you have loved and lost? अब यहाँ पे हमको क्या बताना है कि क्या, जो क्वेश्चन है वो हमसे ये पूछ रहा है कि क्या आपने कभी किसी ऐसे पर्सन को देखा है जो ऑथर के ग्रैंड मदर की तरह हो, या क्या आपके पास कोई ऐसा व्यक्ति है regard someone whom you have loved and lost, means क्या आपके पास कोई ऐसा व्यक्ति है आपके लाइफ में या था कोई लाइफ में जिससे आप बहुत प्यार करते थे बट अब आपके साथ वो नहीं है। कोई सा भी पर्सन, जरूरी नहीं है ग्रैंड मदर ग्रैंडफादर ही हो, कोई सा भी पर्सन। सो ये सेकंड क्वेश्चन है जो आपके लिए होमवर्क है। यहाँ पे आपको इसको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि क्या आपके लाइफ में कोई ऐसा पर्सन है जिससे आपने प्यार किया एंड अब वो आपके साथ नहीं है। ये इस क्वेश्चन के थ्रू पूछा जा रहा है। ओके, सो इसका मैं लिमिट लगता हूं तीन पॉइंट्स में आपको इसके आंसर को लिखना है। शॉर्ट पॉइंट्स आपको बस भर देने हैं, लंबा आंसर नहीं लिखना है क्योंकि उसमें टाइम टेकिंग वो ज्यादा है। बस आपको तीन पॉइंट्स में इसका आंसर फिल कर देना है। ये दोनों क्वेश्चंस के आंसर अगर आपने अच्छे से कर दिया सो मीन्स आपको वो स्टोरी जो है वो अच्छे से समझ आ गई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन डील करते हैं। Describe the changing relationship between the author and his grandmother. Did their feelings for each other change? अब देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है डिस्क्राइब से लेके ग्रैंड मदर तक, ये मैंने ऑलरेडी पिछले क्वेश्चन में बता दिया। किस क्वेश्चन में? जिसमें पूछा गया था तीन कौन कौन से फेजेस थे जिसमें ऑथर का जो ग्रैंड मदर से रिलेशन था वो चेंज होने लगा। सेम चीज को यहां भी लिख देना है कि जब वो छोटे थे तब उनकी रिलेशन कैसी थी, उनकी दादी उनको रेडी करके स्कूल छोड़ने जाती थी, लेने जाती थी, उनके होमवर्क में हेल्प करती थी। सेकेंड फेज में होमवर्क में हेल्प करना छूट गया, उन्हें उनका स्कूल जाना पसंद नहीं आता था एंड अब वो उन्हें स्कूल छोड़ने और लेने नहीं जा पाती थी। थर्ड फेज में ऑथर जो है वो यूनिवर्सिटी में उनको सेपरेट रूम मिला, अपनी दादी से वो दूर हो गए एंड इस तरीके से उनके बीच में डिस्टेंस क्रिएट हो गया। यहां तक हमें जो है क्या कहते हैं कि वो चीज को एक्सप्लेन कर देना है। अब did their feeling for each other change, ये चीज हमको क्या यहाँ पे एक्सप्लेन किस तरीके से करनी है। यहाँ पे बोल रहा है कि क्या उनके बीच आ, उनके अंदर जो एक दूसरे के लिए फीलिंग्स थी वो चेंज हुई। सो, यहाँ पे उनकी फीलिंग्स चेंज नहीं हुई। देखिए उनके बीच में डिस्टेंस क्रिएट हो रहा था बट एक दूसरे के लिए प्यार यहाँ पे कम नहीं हुआ, फीलिंग्स यहाँ पे कम नहीं हुई, क्योंकि ऑथर की ग्रैंड मदर को भी बुरा लग रहा था उनसे दूर होना एंड ऑथर को भी बहुत बुरा लग रहा था अपनी ग्रैंड मदर से दूर होना, इसलिए यहाँ पे उनके अंदर उनके बीच की जो फीलिंग्स है वो चेंज नहीं हुई। दूरियां आई बट फीलिंग्स चेंज नहीं हुई। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते हैं। Next question, how did the author's grandmother behave. देखिए ये जो क्वेश्चन था हमारा लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है, क्लियर। ये लॉन्ग आंसर क्यों है? क्योंकि इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए इस स्टोरी में जितनी चीजें हमने पढ़ी है वो सारी चीजें यहाँ पे हमको डाल देनी है। सो ये वो क्वेश्चन है जिसकी मैं स्टार्टिंग में बात कर रहा था। इसका आंसर अगर आपने अच्छे से किसी, अ, पेज में लिख लिया तो एक तरीके से वो आपका वहां पे समरी बन गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखते हैं। How did author's grandmother behaviour, uh, how did author's grandmother behave just before she died? So ये डिटो टू कॉपीड क्वेश्चन है पिछले पेज से, जो कि हमने डिस्कस किया कि ऑथर की ग्रैंडमदर का बिहेवियर कैसा था। सो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, समझ लीजिए। देखिए इंग्लिश में होता ये है, जब भी आप एग्जाम में क्वेश्चंस या पीवाईक्यूज आप अपने बुक के क्वेश्चंस जब देखेंगे, या यहाँ पे जैसे मैं आपको क्वेश्चंस बता रहा हूँ, इंग्लिश में, अ, इंग्लिश में हमारा जो मेन जो है क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, हमको नहीं पता चलता ये क्वेश्चन रिपीट हुए हैं क्योंकि, लेकिन आंसर जो है उन क्वेश्चंस के सेम होते हैं। अब यहाँ पे इसने पूछ दिया कि ऑथर की ग्रैंड मदर ने किस तरीके से बिहेव किया जस्ट बिफोर she died, मरने के कुछ देर पहले उन्होंने किस तरीके से बिहेव किया। अब इस क्वेश्चन को अगर मैं इस तरीके से पूछूं कि ऑथर के बाहर से आने के बाद किस तरीके से बिहेवियर में चेंजेस दिखे, सेम क्वेश्चन अलग है बिल्कुल, वर्ड वर्ड हर चीज अलग है, आंसर फोटो कॉपी आपको वही लिखना है जो इस क्वेश्चन में लिखेंगे। सो इंग्लिश में ये हमारे पास एक्स्ट्रा पॉइंट ये है कि क्वेश्चंस बहुत सारे बनेंगे, आंसर सबके सेम होंगे। तो बस आपको ये वीडियो ध्यान से देखना है, आपके सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से बनने वाले हैं। लास्ट हमारा question, the author's grandmother was a religious person, what are the different ways in which we come to know this. देखिए अभी मैंने क्वेश्चन रिपीट होने की बात की, ये क्वेश्चन क्या था, पर्सन इज जस्ट पहले, इसके एक पेज पहले जो हमने क्वेश्चन डील किया, ये the author's grandmother was a religious person, what are the different ways in which we come to know this, ये NCERT का क्वेश्चन है। एंड इस पेज में जो क्वेश्चन है हमारा ये वाला क्वेश्चन, ये पीवाईक्यू है। देखिए NCERT के भी क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। सो इस तरीके से मैं आपसे कह रहा हूं कि क्वेश्चन जो है वो हमेशा इंग्लिश में रिपीट होते हैं। ये वाला जो स्टोरी वो बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी, क्योंकि हर साल हाँ एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन दिए जाते हैं। जितने भी स्कूल्स के एग्जाम्स हैं वहां इस चैप्टर से स्टोरी देना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है एंड फर्स्ट चैप्टर है। सो इस चैप्टर को आप बिल्कुल भी लाइटली नहीं ले सकते। एंड यहाँ पे हमारा the portrait of a lady class eleventh के इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया है, जिसके ऑथर जो है वो है खुशवंत सिंह। काफी ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी एंड, uh, इमोशनल स्टोरी थी, बट ओवरऑल हमारा एम ये था कि हमसे क्वेश्चंस बनने चाहिए। एंड अब मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई से भी न्यू क्वेश्चंस अगर आपके सामने आएंगे सो इन्हीं क्वेश्चंस में से वो होंगे एंड आपसे वो सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। एंड इस चीज का मुझे फुल कॉन्फिडेंस है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड वो भी काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। So till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।